Hello everyone, welcome to my channel. I am Sunidhi and today we'll study about civil engineering topic characteristics of water. जैसा कि हमने अपने पिछले lecture में पढ़ा था फिजिकल characteristics of water के बारे में, आज हम अपने दूसरे lecture में पढ़ेंगे chemical characteristics of water के बारे में। जैसे फिजिकल characteristics को हम देख के, वैसे ही chemical characteristics को हम देख के नहीं पहचान सकते, क्योंकि ये केमिकल्स जो रहेंगे वो पानी में घुले हुए रहेंगे। कई बार ऐसा हो सकता है कि उसका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो पानी का, जिसकी वजह से पानी आपको साफ दिखेगा, बट उसके अंदर में कुछ ना कुछ केमिकल्स प्रेजेंट रहेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, आपको नुकसान हो जाएगा। वैसे ही chemical characteristics को पढ़ना बहुत ज़रूरी है ताकि हमको सारे केमिकल्स पानी में कैसे प्रेजेंट रहते हैं और उनका क्या-क्या हार्मफुल इफ़ेक्ट होता है हमारे ऊपर, ये पता चल जाए। तो केमिकल कैरेक्टरिस्टिक अगर आप एक नेचुरल वाटर बॉडी में देखना चाहोगे, जैसे रिवर हो गया, तो वो कैसे पता चलेगा? अगर आपका पानी किसी सॉइल या रॉक के कांटेक्ट में आता है और उसमें कुछ केमिकल मिला होगा तो वो पानी में भी केमिकल चला जाएगा। वैसे ही हम जब खेत में पेस्टिसाइड डालते हैं तो पेस्टिसाइड क्या होता है, आपका मिट्टी में जाता है, मिट्टी के थ्रू वो क्या होता है, आपका ग्राउंड वाटर में जमा हो जाता है। उस ग्राउंड वाटर को जब आप पियोगे तो इनडायरेक्टली केमिकल्स आपके बॉडी के अंदर चले जाएंगे। वैसे ही पानी को साफ़ करने के लिए म्युनिसिपल काउंसिल और अलग-अलग तरीके की इंडस्ट्रीज़ में हम केमिकल्स डालते हैं। वो केमिकल फ्लश होके कहाँ जाता है, वापस से आपके वाटर बॉडी में जाता है और वही वहीं से क्या होता है, पानी को वापस से हार्मफुल केमिकल्स मिल जाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि chemical characteristics में हमको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। पहला हम देखेंगे टोटल सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड्स, दूसरा देखेंगे pH वैल्यू ऑफ water, फिर hardness of water देखेंगे, क्लोराइड कंटेंट और nitrogen कंटेंट कितना है पानी में, कितने टाइप के मेटल्स और केमिकल सब्सटेंस हैं पानी में, कितने टाइप के डिसॉल्व्ड गैसेस हैं और उनका क्या इफेक्ट पड़ेगा, biochemical oxygen demand B O D, ये हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा आज का। अब पहला देखते हैं टोटल सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड। सस्पेंडेड सॉलिड क्या होता है, पानी के ऊपर जो तैरते हुए सब्सटेंस रहते हैं वही आपके क्या थे, सस्पेंडेड सॉलिड थे। तो और हमने पढ़ा था डिसॉल्व सॉलिड, डिसॉल्व क्या थे, जो घुले हुए थे। तो टोटल सॉलिड क्या हो जाएगा, दोनों का मिक्सचर हो जाएगा, सस्पेंडेड सॉलिड भी रहेंगे और डिसॉल्व सॉलिड भी रहेंगे अगर उस पानी में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, टोटल सॉलिड बोलेंगे। तो आज हमको टोटल सॉलिड पढ़ना है और सस्पेंडेड सॉलिड्स पढ़ना है, ठीक है। तो आप टोटल सॉलिड को कैसे पता कर लोगे, अगर आप किसी पानी के सैंपल को आप इवेपोरेट करोगे और उसमें जितने भी रेसिड्यूअल बचेगा, जितना भी अमाउंट उसमें गंदगी बचेगी उसको आप वेट करोगे फिल्टर पेपर से, फिल्टर करने के बाद तो वो आपका क्या मिलेगा, टोटल सॉलिड मिल जाएगा। क्या किए हम, पानी को उबाल दिए, उबालने के बाद पानी उबल गया और आपका क्या बच गया, कचरा, उसमें जो रेसिड्यू था वो बच गया। उस रेसिड्यू को आप फिल्टर पेपर से छान लिए और उसको क्या किए, वेट कर लिए, तो आपको पता चल जाएगा कि कितने ग्राम या कितना अमाउंट का आपका टोटल सॉलिड था उसमें, ठीक है। और सिंपली सस्पेंडेड सॉलिड कैसे पता चल जाएगा, सस्पेंडेड हम पहले भी पढ़े थे, फिल्टर कर देंगे पानी को, फिल्ट्रेशन से सिंपली आप सस्पेंडेड सॉलिड का पता लगा सकते हैं। सस्पेंडेड क्या होगा, पत्ती हो गई है ना, या कुछ बड़ा बड़ा आपका कुछ बड़े अमाउंट का जो पार्टिकल्स हुआ, कुछ बड़ा पार्टिकल्स जो आपका क्या हो जाएगा, इजीली फिल्टर पेपर में आपका आ जाएगा या फिल्ट्रेशन करते टाइम पे पता चल जाएगा। अब total permissible amount of water कितना रहेगा, कितना हमको चाहिए रहेगा टोटल सॉलिड, या कितने सॉलिड प्रेजेंट होना चाहिए, पाँच सौ पी पी एम तक का आपका सॉलिड बस प्रेजेंट होना चाहिए किसी भी वाटर में। पी पी एम क्या होता है, पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। अब हम देखेंगे pH, पानी का pH आप देखे होंगे जब भी केमिकल टेस्ट करते हो आप केमिस्ट्री में, तब बोलते हैं कि इसका pH इतना होता है। pH क्या होता है, pH से हमको पता चलता है कि कोई भी वाटर जो है वो एसिडिक है या बेसिक है, उसमें एसिड का कंटेंट ज़्यादा है या बेसिक है वो। तो pH का रेंज कितना होता है, ज़ीरो से फोर्टीन तक का pH का रेंज होता है, जिसमें हमको सेवन अगर होगा तो उसको हम न्यूट्रल बोलते हैं, उसमें ना ही एसिड प्रेजेंट होगा ना ही आपका बेस प्रेजेंट होगा। पर अगर आपका pH क्या हो गया, सात से ज़्यादा हो गया, तो उसको हम क्या बोलेंगे, एल्कलाइन बोलेंगे या बेसिक बोलेंगे। वहीं अगर आपका pH सात से कम हो गया तो वो आपका क्या होगा, एसिडिक होगा, ठीक है। अब pH वैल्यू हमको पता कैसे चलेगा, pH वैल्यू हमको कैसे पता चलता है, उसको हम पोटेंशियोमीटर डिवाइस से हम पता कर लेते हैं। pH वैल्यू जो पानी हम सप्लाई करते हैं घरों में, उसका pH कितना होना चाहिए, सिक्स पॉइंट सिक्स से लेके एट पॉइंट फोर के बीच में होना चाहिए, ना ही कम होना चाहिए इससे, ना ही ज़्यादा होना चाहिए। अब हम देखते हैं तीसरा है hardness of water. Hardness क्या होता है, हम जनरली सुनते हैं कि पानी वहाँ का क्या है, हार्ड है, उसमें झाग नहीं बन रहा है, ऐसा हमको सुनने मिलता है। hardness कैसे होता है, पानी में आपके कैल्शियम और मैग्नीशियम घुले हुए रहते हैं, उससे हमारा पानी क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है। हार्ड पानी को हम क्यों नहीं यूज़ करते, क्योंकि ना ही उससे सोप जनरेट होता है। जब आप क्या करते हो, जब आप किसी भी चीज़ को धोते हो या उसमें साबुन लगाते हो तो उसमें क्या होता है, झाग नहीं बनता। अगर वो पानी क्या है, हार्ड है। अगर आप उसको बॉईल करते हो, उबालते हो तो उसमें वाइट वाइट रेसिड्यू छूट जाता है, ठीक है। इससे जंक भी लगता है और जो पाइप जिसे सप्लाई करते हैं उसमें आपका लेयर वाइट वाइट जम जाता है hardness का, ठीक है। इससे अगर आप खाना बनाओगे तो वो क्या होता है, टेस्टलेस बनता है, उसमें किसी भी प्रकार का टेस्ट नहीं आता है। अब hardness आपके दो टाइप के हैं, टेम्पररी hardness और परमानेंट hardness. हम दो टाइप के hardness पढ़ेंगे, टेम्पररी hardness पढ़ेंगे और परमानेंट hardness पढ़ेंगे। पहले हम टेम्पररी hardness देखते हैं। टेम्पररी hardness क्या होता है आपका, bicarbonates and carbonates of calcium and magnesium. आपके पानी के अंदर अगर कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट प्रेजेंट रहते हैं तो उससे क्या होता है, टेम्पररी अमाउंट, टेम्पररी टाइम के लिए आपका पानी क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है। बट अगर आप उस पानी को क्या करोगे, बॉईल करोगे, उस पानी को आप क्या किए, बॉईल करोगे, तो उससे क्या हो जाता है, आपका पानी hardness से हट जाता है, टेम्पररी hardness उससे हट जाती है, ठीक है। टेम्पररी hardness को हम और क्या बोलते हैं, कार्बोनेट hardness भी बोलते हैं। किसको, टेम्पररी hardness का एक और नाम क्या हो गया, कार्बोनेट hardness. नेक्स्ट हम देखते हैं परमानेंट hardness. परमानेंट hardness क्या होता है, sulphate, chloride and nitrates of calcium और मैग्नीशियम। जो सल्फेट हो गया, क्लोराइड हो गया और नाइट्रेट हो गया, किसका, कैल्शियम और मैग्नीशियम का। अगर ये चीज़ पानी में आपकी प्रेजेंट है तो इसको आप रिमूव नहीं कर सकते बॉइलिंग से। इससे ये क्या कर देता है, आपका सीधा सीधा पानी परमानेंटली हार्ड बना देता है। इसके लिए आपके अलग टाइप के ट्रीटमेंट्स होते हैं जिससे आप परमानेंट hardness रिमूव करोगे। आप लोग आज मेरे को लिख के बताओगे कि परमानेंट hardness को रिमूव करने के क्या क्या प्रोसेस होते हैं और हम किस किस तरीके से उसको रिमूव करते हैं और उसमें से कितना परसेंट hardness रिमूव हो जाता है हर प्रोसेस से। तो ये किससे किससे होता है, सल्फेट से होता है, क्लोराइड से होता है, नाइट्रेट से होता है, किसके, कैल्शियम और मैग्नीशियम के। अब नेक्स्ट हम देखेंगे क्लोराइड कंटेंट। आप सुने ही होंगे कि पानी में chlorine मिला हुआ आता है, है ना। जब आपके म्यूनिसिपैलिटी से पानी सप्लाई होता है तो उसमें chlorine मिला हुआ आता है, ठीक है। तो chlorine, वही क्लोराइड अगर आपका ज़्यादा हो गया पानी में तो हमको कैसे पता चलेगा कि क्लोराइड ज़्यादा है, क्योंकि कोई भी अमाउंट, कोई भी चीज़ सर्टेन अमाउंट तक ठीक है, अगर सर्टेन अमाउंट से ज़्यादा हो गई, मिनिमम अमाउंट से ज़्यादा हो गई वो चीज़, तो वो हमको क्या करती है, हार्म करती है। तो यहाँ पे देखो आपका बोल रहा है कि क्लोराइड कंटेंट को आप जब सप्लाई करते हो तो दो सौ पचास पी पी एम से ज़्यादा उसकी वैल्यू नहीं होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगी तो आपके लिए हार्मफुल है। अब क्लोराइड कैसे मिलता है? क्लोराइड आपको मिलेगा सोडियम क्लोराइड या कॉमन सॉल्ट क्या है नाम से आपको मिला मिलेगा पानी में। ठीक है, कैसे आ जाएगा? तो आपका सी के पॉल्यूशन से, सी वाटर की वजह से आ जाएगा, या आपका लीचिंग हो जाएगा मरीन सेडिमेंट्री डिपॉजिट से, उसकी वजह से आपको क्या मिल जाएगा? सोडियम क्लोराइड मिल जाएगा पानी के अंदर। अगर आपका सोडियम क्लोराइड जो है वो अगर रिवर या स्ट्रीम में आपका ज़्यादा अमाउंट में रहेगा तो क्या करता है, उसको पॉल्यूशन पॉल्यूट कर देता है, पॉल्यूशन हो जाएगा उस वाटर का। ठीक है, ये आपका किसकी वजह से हो सकता है? सीवेज की वजह से हो सकता है, ह्यूमन या इंडस्ट्रियल वेस्ट की वजह से आपका क्लोराइड का कंटेंट जो है रिवर या स्ट्रीम में ज़्यादा हो सकता है। अब क्लोराइड कंटेंट को आप मेजर कैसे करोगे? क्लोराइड कंटेंट को मेजर करने के लिए देखो यहाँ पे हम उसको टाइट्रेशन करके मेजर करेंगे। टाइट्रेशन सभी ने किया है केमिस्ट्री में। क्या करेंगे हम, वाटर को सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन के साथ में टाइट्रेट करेंगे और इंडिकेटर हम क्या डालेंगे, पोटेशियम डाइक्रोमेट इंडिकेटर रहेगा। अब हम पढ़ेंगे nitrogen कंटेंट। nitrogen आपके पानी में गैस के फॉर्म में प्रेजेंट रहेगा। nitrogen गैस आपके पानी में क्या रहेंगी, घुली हुई रहेगी। अब आपको कैसे पता चलेगा कि nitrogen गैस आपके पानी में प्रेजेंट है? अगर आपके पानी में कोई भी तरीके का ऑर्गेनिक मैटर है। ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है? किसी भी तरीके का आपका उसमें ऑर्गेनिक मैटर या लिविंग थिंग आप बोल सकते हो, पेड़ पौधा हो सकता है, पत्ती हो सकती है, सड़ी गली चीज़ें हो सकती है, जिसकी वजह से उसमें क्या हो रहा है, ऑर्गेनिक मैटर की वजह से उसमें कुछ ना कुछ डिकम्पोजिशन का प्रोसेस हो रहा है। वहाँ पे आपको क्या मिलेगा, nitrogen मिलेगा पानी में। अब आपका ये जो nitrogen है ये आपका चार तरीके, चार रीज़न की वजह से हो सकता है। एक पहला हो जाएगा फ्री अमोनिया, दूसरा हो जाएगा ऑर्गेनिक मैटर, तीसरा नाइट्रेट्स और चौथा हो जाएगा नाइट्राइट्स। ठीक, तो फ्री अमोनिया देखते हैं। फ्री अमोनिया से आपको क्या पता चलता है, ये आपका सबसे पहला स्टेज है डीकम्पोजिशन का। फ्री अमोनिया बताता है कि ऑर्गेनिक मैटर के सड़ने का जो सबसे पहला स्टेज होगा वो क्या है, आपका फ्री अमोनिया बनेगा वहाँ पे। इससे आपको रिसेंट पॉल्यूशन पता चलता है, मतलब आपका पॉल्यूशन क्या है, एकदम ताज़ा ताज़ा है। इसकी जो वैल्यू होगी वो zero point five M G per litre से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। किसकी वैल्यू, फ्री अमोनिया की।
ठीक, सेकंड हो जाएगा एल्ब्यूमिनॉइड या ऑर्गेनिक मैटर। ये बताता है कि आपकी क्वांटिटी nitrogen की कितनी है या कितने अमाउंट में nitrogen प्रेजेंट था ऑर्गेनिक मैटर के डिकम्पोजिशन शुरू होने के पहले। आपका ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन शुरू हुआ उसके पहले nitrogen की क्या क्वांटिटी थी ये पता चलेगा। nitrogen की quantity point three M G per litre से ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर की क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तीसरा हो जाएगा आपका नाइट्रेट, नाइट्राइट्स। ठीक, नाइट्राइट्स हो गया। नाइट्राइट्स क्या है? ये आपके जो ऑर्गेनिक मैटर है वो आपका पूरी तरीके से ऑक्सीडाइज नहीं हुआ रहेगा किसमें? पानी में। Not fully oxidised organic matter in water. ठीक, नेक्स्ट हो जाएगा नाइट्रेट्स। नाइट्रेट्स क्या है? ये बताता है कि आपका जो ऑर्गेनिक मैटर है वो पूरी तरीके से क्या हो गया है, ऑक्सीडाइज्ड हो गया है पानी में। आपका ऑर्गेनिक मैटर फुली ऑक्सीडाइज हो गया है वाटर में, जिसकी वजह से आपको ये पुराना पॉल्यूशन इससे पता चलता है। जब जब आपका ऑर्गेनिक मैटर पूरी तरीके से क्या हो गया, सड़ गया, पानी में मिल गया, तो नाइट्रेट के अमाउंट से आपको पता चल जाता है कि कितना पॉल्यूशन, कितने साल पुराना पॉल्यूशन है उसमें। इसी का ही कुछ और देखते हैं। नाइट्राइट्स जो है, नाइट्राइट्स बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। इसका जो क्वांटिटी है पानी में ज़ीरो होना चाहिए। आपका नाइट्राइट्स बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं होना चाहिए पानी में। अब हम नेक्स्ट देखेंगे ammonia nitrogen plus organic nitrogen आपको क्या देता है, जेल्डार nitrogen. ये नाम आपको याद रखना है। जेल्डार nitrogen कैसे मिलता है? अमोनिया nitrogen और ऑर्गेनिक nitrogen को आप मिला दोगे तो जेल्डार nitrogen आपको मिलेगा। अब नेक्स्ट देखते हैं नाइट्रेट्स। नाइट्रेट्स जो है पानी में वो हार्मफुल नहीं होते हैं। नाइट्रेट्स पानी में हार्मफुल नहीं होते हैं, बट अगर कोई भी चीज़ ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट रहेगा तो कुछ ना कुछ अफेक्ट करेगा। सेम नाइट्रेट भी अगर ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है तो छोटे बच्चे या जो तुरंत पैदा हुए बच्चे रहते हैं उनको क्या करता है, अफेक्ट करता है, इन्फेंट्स को अफेक्ट कर रहा है। और उस डिजीज़ को हम क्या बोलते हैं, ब्लू बेबी डिजीज़ या मिथेमोग्लोबिनिया। ठीक, ये आपका किसकी वजह से है, नाइट्रेट की वजह से है। आप मुझे बताओगे कि ब्लू बेबी डिजीज़ क्या होता है और इसके सिम्टम्स क्या हैं। ठीक, नाइट्रेट का कंसंट्रेशन आपके पीने के पानी में पैंतालीस एम जी पर लीटर तक लिमिटेड है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब नेक्स्ट में चलते हैं मेटल।
Metal और other chemical substance in water. अगर आपके पानी में मेटल मिला रहेगा तो सबसे पहले तो आपको उसमें उसका कलर दिख जाएगा, आपको कलर चेंज मिलेगा, तो आप बता सकते हो कि पानी में क्या है, मेटल मिला हुआ है। ठीक है, अगर आपका आयरन है तो आयरन तीन पी पी एम से पॉइंट थ्री पी पी एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा रहेगा तो आप जब कपड़े धोओगे उसमें तो आपके कपड़े का कलर चेंज हो जाएगा, डिसकलरेशन बोल रहा है, कलर में आपका चेंजेस दिखेगा आपको। वहीं आपको इसके सारे नाम और इसके कंसंट्रेशन याद रखने हैं। Manganese point zero five P P M रहेगा, कॉपर मेटल आपका one point three P P M, sulphate है two fifty P P M, fluoride है one point five P P M, one point five P P M आपका फ्लोराइड का कंटेंट होना चाहिए। अगर इससे एक्सेस में अगर आप दे देंगे तो ह्यूमन लंग्स या आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में, आपके फेफड़े में या सांस लेने के प्रक्रिया में आपको कुछ ना कुछ चेंजेस दिखेंगे। और एक चीज़, फ्लोराइड कंसंट्रेशन आपका अगर पॉइंट एट से एक पी पी एम से कम रहेगा, ज़ीरो पॉइंट एट से वन पी पी एम से कम रहेगा, तो इससे आपके दांत खराब होते हैं, डेंटल कैविटीज़ या टूथ डीके होता है। ठीक है, फ्लोराइड कंसंट्रेशन आपका अगर वन पॉइंट फाइव पी पी एम से ज़्यादा हुआ तो आपको आपके दांत के कलर में चेंजेस दिखेंगे, दांत पीला पड़ने लग जाएगा, उसको हम फ्लोरोसिस बोलेंगे। ठीक है, तो ये था मेटल। अब नेक्स्ट में हम आते हैं डिसॉल्व्ड गैसेस में। डिसॉल्व्ड गैसेस में हमको क्या पता चलता है कि पानी के अंदर क्या रहती हैं, डिसॉल्व हुई गैसेस प्रेजेंट रहती है, घुली हुई गैसेस क्या रहती हैं, प्रेजेंट रहती है। किसकी वजह से? एटमॉस्फेयर की वजह से प्रेजेंट रहती है। तो कौन कौन सी गैसेस हो सकती हैं? nitrogen हो सकता है, मीथेन हो सकता है, हाइड्रोजन सल्फाइड हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है और ऑक्सीजन हो सकता है। ठीक है, अब आप बोलोगे कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है, ये जो डिसॉल्व गैसेस आपके पानी में रहते हैं इसके कंसंट्रेशन आपको पता होना चाहिए। उसका कंसंट्रेशन आपको पता रहेगा तो आपको ये पता रहेगा कि आपको ये पता चल पाएगा कि आपका पानी कितने लेवल तक क्या है, कंटेमिनेटेड या आपका ख़राब हो चुका है। जिस परसेंट तक का आपको पता चल जाए कि पानी इतने लेवल तक का ख़राब है तो आप उसमें क्या कर सकते हो, ट्रीटमेंट दे दोगे। ट्रीटमेंट दे के आप उसको क्या कर दोगे, प्योर कर दोगे, प्यूरिफाई प्रोसेस कर दोगे। उसमें हम हम अगले लेक्चर्स में पढ़ेंगे कि हम वाटर को कैसे ट्रीटमेंट देके उसको प्योर करते हैं, प्यूरिफाइंग प्रोसेस हम पढ़ेंगे कि ट्रीटमेंट कैसे कैसे दिया जाता है। अभी के लिए आप इतना याद रखिए कि गैसेस मिले रहते हैं और उनको अगर हम पता कर लें तो हमको पता चल जाएगा कि कितने लेवल तक का उसमें क्या है, कंटेमिनेशन है और उसको हम कैसे ट्रीटमेंट करें। अब आखिरी टॉपिक है हमारा biochemical oxygen demand.
इससे हमको क्या पता चलता है कि आपका पानी के अंदर में सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन प्रेजेंट रहता है, जो किसके लिए हेल्पफुल है, एरोबिक बैक्टीरिया के लिए हेल्पफुल है। उसकी वजह से एरोबिक बैक्टीरियाज बढ़ेंगे। एरोबिक बैक्टीरियाज वो होते हैं जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में काम करते हैं और एरोबिक बैक्टीरियाज पानी में बढ़ेंगे और क्या करेंगे, आपका बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन करने में आपके ऑर्गेनिक मैटर के मदद करेंगे। किसी भी चीज़ को डिकम्पोज करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जो डिकम्पोजिशन होगा वो एरोबिक डिकम्पोजिशन होगा। और BOD क्या बताता है, कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन क्या हुआ लगा उस डिकम्पोजिशन में, कितना परसेंटेज ऑक्सीजन लगा उस डिकम्पोजिशन में, ये आपका कौन बता रहा है, biochemical oxygen demand बता रहा है। ठीक है, आप बोलोगे कि ये पानी तो बहुत दिन तक के लिए पॉल्यूटेड रहेगा और तब तक के लिए ऑक्सीडेशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो क्या ये प्रैक्टिकल पॉसिबल प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि आप BOD की वैल्यू उतने दिन तक के लिए निकाल लो? हाँ, आप BOD का जो वैल्यू है वो शुरू के पाँच दिन के लिए निकालते हैं बीस डिग्री में, उसको इंक्यूबे इंक्यूबेटर में डाल के इंक्यूबेट करते हैं बीस डिग्री तक के लिए, और इससे हम क्या मिल हमको क्या मिल जाता है, BOD की वैल्यू मिल जाती है, कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन हमको लगेगा ये हमको पता चल जाता है। ठीक है, आप BOD जो सेफ ड्रिंकिंग वाटर के लिए BOD हमको ज़ीरो होना चाहिए, इससे ज़्यादा वैल्यू आपकी BOD की नहीं होनी चाहिए। किसके लिए, पीने के पानी के लिए। सिंपल वर्ड्स में बोलें तो कितना ऑक्सीजन कंज्यूम होगा बैक्टीरिया के द्वारा कब, ऑर्गेनिक मैटर को डीकम्पोज करते टाइम पे एरोबिकली, एरोबिक प्रोसेस से। और आप बोलोगे कि ऐसा कोई बैक्टीरिया नहीं है जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में डिकम्पोजिशन करता हो। ऐसे बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में, ऑक्सीजन जो प्रेजेंट नहीं रहता तब डिकम्पोजिशन करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, एनारोबिक बैक्टीरिया। एनारोबिक बैक्टीरिया बोलते हैं, जो जिसमें क्या रहता है, ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं रहता, जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट रहता है उसको हम एरोबिक बैक्टीरियाज बोलते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, अगर आपका जो BOD का लेवल है एक से दो के बीच में है तो आपकी वाटर की क्वालिटी क्या है, अच्छी है। तीन से पाँच के बीच में है तो पानी क्या है, थोड़ा साफ है, मतलब थोड़ी गंदगी उसमें मौजूद है। ठीक है, अब छः से नौ अगर रहेगी तो थोड़ी पॉल्यूटेड है, इसमें आपको बताएगा कि ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है और बैक्टीरियाज डिकम्पोज कर रहे हैं वेस्ट को। और अगर सौ से ज़्यादा है BOD का लेवल, सौ या उससे ज़्यादा है तो आपका बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूटेड है पानी, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस हैं आपके प्रैक्टिस के लिए। इस, इस टॉपिक में से ये ये सारे क्वेश्चंस क्या हैं, इंपॉर्टेंट हैं, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में और आंसर्स लिख लीजिएगा। तो मेरे को उम्मीद है कि आपको ये lecture पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.